आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
मंगलवार को सर्किट हाउस स्थित मंडलीय फल, शाक, भाजी एवं पुष्प प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। प्रदर्शनी का शुभारंभ जिलाधिकारी प्रभु एन सिंह द्वारा किया गया। प्रदर्शनी को देखने शहर भर से सर्किट हाउस लोग पहुँचे, जहाँ बच्चों के लिए भी कई तरह के झूले लगाए गए थे।
मंगलवार को सर्किट हाउस स्थित मंडलीय फल शाकभाजी एवं पुष्प प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। प्रदर्शनी का शुभारंभ जिलाधिकारी प्रभु एन सिंह द्वारा किया। उद्यान विभाग के उप निदेशक कौशल कुमार नीरज ने बताया कि हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है, जिसमें मंडलीय फल शाकभाजी प्रदर्शनी में 1500 अधिक किस्म की फूल, सब्जी और फल की स्टॉल लगाई गई।
ये प्रतिवर्ष आयोजित होने वाली मंडली फल साग भाजी और पुष्प प्रदर्शनी है। आगरा में छः दशक से भी अधिक का समय हो गया है ये आयोजित हो रही है। और यहाँ के उद्यानिकी के क्षेत्र में अच्छा कार्य करने वाले, उत्कृष्ट कार्य करने वाले लोग और अच्छा प्रदर्शन करने वाले किसानों को अवसर मिलता है कि वो अपने प्रदर्शनों का यहाँ पे प्रदर्शन करें और उत्कृष्ट प्रदर्शनों को यहाँ पे पुरस्कृत भी किया जाता है। आज इस प्रदर्शनी का पहला दिन था, जिसका उद्घाटन जिलाधिकारी महोदय द्वारा किया गया और कल इसका समापन है, जो मुख्य विकास अधिकारी महोदय कर कमलों से किया जाएगा और पुरस्कार वितरण का भी कार्य कल ही।
पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी प्रदर्शनी में आलू महोत्सव की स्टॉल लगाई गई, जिसमें कई तरह के आलू को प्रदर्शित किया। सर्किट हाउस में हो रही प्रदर्शनी के माध्यम से किसान अपनी खेती के लिए तरीके जान सकेंगे और फल सब्जी की खेती के लिए प्रेरित होंगे।
देखिए, फल फूल प्रदर्शनी भी है। प्रदर्शनी के साथ साथ दो दिन की किसान संगोष्ठी भी है, जिसमें किसान संगोष्ठी में कई कृषि विशेषज्ञ आए। उन्होंने किसानों को खेती के बारे में, तमाम तरह की खेती होती है, फ्लोरिकल्चर की खेती, फूलों की खेती है, फलों की खेती है, सब्जियों की खेती है, तमाम खेतियों के बारे में बताया और जैविक खाद के बारे में बताया, प्राकृतिक खेती कैसे करनी है, तमाम तरह की जानकारी मिली, जिससे किसानों को बेहतर लाभ मिलेगा और किसान उन्नति खुशहाल होगा।
सर्किट हाउस में एक से दो मार्च को लगने वाले दो दिवसीय प्रदर्शनी को देखने के लिए काफी संख्या में लोग आए कर प्रदर्शनी को सफल बनाया। इस दौरान फूलों से बनी डोली, कलश और मोर एवं कोरोना वायरस की बनी आकृति आकर्षित केंद्र रही। इस दौरान लोग अपनी अपनी पसंद की आकृतियों के साथ सेल्फी लेते हुए नजर आए।
मेरे को यहाँ बहुत अच्छा लगा और फूलों की प्रदर्शनी है यहाँ पे और इसके अलावा फल और साग सब्जी सभी की प्रदर्शनी है और परिवार के संग अच्छा लगा, लुत्फ़ उठाने का बहुत अच्छा, बच्चों के संग बहुत अच्छा लगा देखने का। यहाँ बहुत अच्छा मॉल है और यह है कि बीते एक दो साल से कोरोना काल के चक्कर में लोगों को आना जाना नहीं हुआ, लेकिन इस बार बड़ा खुशनुमा माहौल है और लोग बढ़ चढ़ के भाग ले रहे हैं और सबको अच्छा लग रहा है। परिवार के लोग, परिवार के साथ सब लोग आ रहे हैं।
और मुझे यहाँ पे आके बहुत खुशी हुई। बहुत सुंदर ये फूलों की प्रदर्शनी हर साल लगती है और मैं हर साल यहाँ पे आती हूँ और मुझे यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा। बस थैंक यू.
काफ़ी काफ़ी अच्छा माहौल देखने को मिल रहा है और बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल रही हैं यहाँ पे आके नई नई वैरायटी। जैसे अ, मुझे डिफरेंट थोड़ा लगा जैसे फार्मर्स के लिए केमिकल्स भी हैं फर्टिलाइज़र्स हैं डिफरेंट तरह के प्लांट्स हैं डिफरेंट तरह के पॉट्स हैं और वेजिटेबल्स हैं काफ़ी अच्छी अच्छी वैरायटीज़ की जो लोगों ने काफ़ी मेहनत से ग्रो करके फिर यहाँ पे इन्होंने प्रेजेंट करी है। और अलग अलग ये अ, पूरा लाइक मशरूम है शिवलिंग है काफ़ी अट्रैक्शन लाइक आज है महाशिवरात्रि तो उसको रख के और कोरोना जो फोकस किया है इन लोगों ने जिससे अभी सब लोग परेशान हैं आ, तो उसका फोकस रखा है। हम आगरा से ही हैं।
जी हाँ, अच्छा लगा और सब कुछ यहाँ मतलब थोड़ा डिफरेंट है। हर साल थोड़ा अलग रहता है। हम हर साल आते हैं। जी, जी। आज हाँ, थोड़ा शिवलिंग आज अलग लगी और लोगों को उत्साह था। थोड़ा टाइम बाद लगा है ना, तो लोगों को उत्साह था इसलिए लोग आए हैं। हम भी नहीं दो साल से निकले, तो हमने भी सोचा कि चलें। हाँ, इस माहौल में भी आ, आने की इच्छा हुई।
प्रदर्शनी के दौरान लोगों में काफ़ी उत्साह देखने को मिला। प्रदर्शनी में आई महिलाएँ, बच्चे व पुरुष ने प्रदर्शनी का लुत्फ उठाते हुए जमकर सेल्फी ली और बच्चों के लिए कई तरह के झूले भी लगाए गए, जिस पर बच्चों ने प्रदर्शनी के साथ झूलों का जमकर लुत्फ उठाया। सी न्यूज़ के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।